ठीक, धन हिंदी में बोलते हैं धन, वो वाला धन नहीं बे, हाँ। और <laughs> अबे तुम हंसो मत यार। स्पेक्ट्रम का मतलब प्रिज्म में से जब व्हाइट लाइट जाती है तो सेवन कलर में स्प्लिट हो जाती है, अकेला वही नहीं होता है भाई, हाइड्रोजन का भी कुछ ना कुछ स्पेक्ट्रम होता है, किसी एटम से कुछ लाइन का भी स्पेक्ट्रम होता है। तो चलिए बोर ने जो अपन को स्पेक्ट्रम की कहानी सुनाई थी, उस Hydrogen Spectrum के important टॉपिक को पढ़ना शुरू करते हैं। हमसे कोई स्पेक्ट्रम की बातें करता है तो हमें लगता है कि एक व्हाइट लाइट आ रही है, प्रिज्म में से पास होगी, सात कलर में डिवाइड हो जाएगी, हम बोलेंगे ये स्पेक्ट्रम है। ऐसा नहीं होता गुरु, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। एक्चुअली में सन से जो लाइट आ रही है वहां पर तो बिलियंस में एटम्स हैं, तो एक्चुअल ओरिजिन क्या है स्पेक्ट्रम का, हमें ये लाइट मिलती कहां से है? तो अगर आपके पास हाइड्रोजन का कोई एटम है या आपके पास कोई भी एलिमेंट है, कोई भी एटम है, तो जब वो इलेक्ट्रॉन अपनी लोअर ऑर्बिट से हायर ऑर्बिट में जाता है एनर्जी को एब्जॉर्ब करके, और जब वो वापस आता है तो देखो यार, वो जब हायर ऑर्बिट में जाता है तो अनस्टेबल हो जाता है। जैसे कि अचानक से आपने एक नॉर्मल से कैशियर को बैंक के, बैंक का मैनेजर बना दिया, कुछ भी नहीं करा, बस उठाया और बोल दिया बैंक का मैनेजर बन जाओ। बैंक चल पाएगा क्या? नहीं चल पाएगा, वो अनस्टेबल पोजीशन है, डुक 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 डुक। तो बस वही वाली बात हो गई, वो वापस आएगा अपनी कैशियर वाली कुर्सी पे बैठेगा और बोलेगा भाई साहब मेरे से नहीं हो पाएगा, आप तो किसी और को पहुंचा दो। तो वैसे ही हुआ, ये इलेक्ट्रॉन को तुमने एक्साइट करवाया, एनर्जी दी, इलेक्ट्रॉन हायर ऑर्बिट में गया, वो बोलेगा मैं यहाँ स्टेबल नहीं हूँ, मैं यहाँ अनस्टेबल हूँ, तो जब मैं वापस आऊँगा तो जितनी एनर्जी मैंने एब्जॉर्ब करी थी उतनी एनर्जी मैं आपको दे जाऊँगा। उसकी सैलरी बढ़ गई थी ना, मैनेजर की सैलरी मिल रही थी, वापस कैशियर बन गया तो कैशियर की सैलरी पे काम करेगा ना। तो यार हायर पे गया तो एब्जॉर्ब किया, वापस आया तो उतनी एनर्जी को उसने इमिट कर दिया। और बेसिक कॉज स्पेक्ट्रम का यही होता है। और जब किसी एटम से ये जो लाइंस निकल रही होती हैं इनको हम ऑर्डरली अरेंज कर लेते हैं वेवलेंथ के इंक्रीजिंग ऑर्डर में या डिक्रीजिंग ऑर्डर में, उसे हम कहते हैं स्पेक्ट्रम। तो किसी का भी स्पेक्ट्रम हो सकता है, मेरी वॉइस का भी एक स्पेक्ट्रम होगा, एक एटम का भी स्पेक्ट्रम होगा। मतलब कि जो भी किसी चीज़ से वेव्स आ रही हैं उनका ऑर्डरली अरेंजमेंट कर दो तो वो बन जाएगा आपके पास स्पेक्ट्रम। पहले कभी सिलेबस में बड़ा इंटरेस्टिंग हुआ करता था, बट अब उतना ज़्यादा इंटरेस्टिंग रहा नहीं, वो वाला पार्ट वहाँ से हटा दिया उन्होंने। कोई बात नहीं, अपन भी खुश हैं, तुम भी खुश हो, हम भी खुश हैं। चलो यहाँ पर देखो, अगर अपन बात करें, अब तुम्हारी केमिस्ट्री की मिस्ट्री यहाँ पिक्चर में आती है। अगर तुम देखो तो वो तुम्हारे केमिस्ट्री वाले टीचर ने कभी एटॉमिक स्ट्रक्चर में तुम्हें बताया होगा कि n is equal to one ये ऑर्बिट है, n is equal to two ये ऑर्बिट है, n is equal to three ये ऑर्बिट है, n is equal to four, n is equal to five, n is equal to six, n is equal to seven maximum. मतलब मुझे तो इतना याद आ रहा है कि मैंने, मेरे टीचर ने मुझसे कहा था n is equal to seven maximum, उसके बाद जो है वो इन्फिनिटी है, बाहर हो गए अपन, तो अपन ने ले लिया एक और एट, ठीक है। सो अगर कहीं से भी इलेक्ट्रॉन जंप करके जब गया था, उसके बाद जब वो वापस आया, कहीं से भी इलेक्ट्रॉन अगर n is equal to one में आ गया तो उसे आप कौन सी सीरीज कहते हो? उसे आप कहते हो लाइमन सीरीज। मतलब कि टू से वन में आया, थ्री से वन में आया, फोर से वन में आया, फाइव से वन में आया, सिक्स से वन में आया, सेवन से वन में आया, तो ये कौन सी सीरीज है? ये कहलाती है लाइमन सीरीज। और इस केस में जो वेवलेंथ निकलती हैं वो किस रेंज को बिलोंग करती हैं? वो बिलोंग करती हैं यूवी रेंज को। मतलब कि अगर यूवी रे, रेज निकल रही हैं, इसका मतलब है डैम श्योर है कि लाइमन सीरीज को बिलोंग करता है। अगर कहीं से भी इलेक्ट्रॉन फुद्दू सा उचक के n is equal to two में आ जाए, यहां से आ गया, थ्री से आ गया, फोर से आ गया, फाइव से आ गया, सिक्स से आ गया, सेवन से आ गया, उस सीरीज को अपन बोलते हैं बाल्मर सीरीज। और इस केस में जो रेंज आती है अपने पास वो विजिबल रेंज में जाती है। अगर आपका इलेक्ट्रॉन कहीं से भी जंप करके n is equal to three में आता है तो उसको बोलते हैं पैस्चन सीरीज। अगर कहीं से भी इलेक्ट्रॉन जंप करके वापस जब आ रहा है n is equal to four में आता है तो उसे बोलते हैं ब्रैकेट सीरीज। अगर n is equal to five में आता है तो उसे बोलते हैं फंड सीरीज। अगर n is equal to six में आता है तो हम फ्री। हम फ्री की एक कहानी बताऊं क्या? एक बार हमारे एक शिक्षक महोदय ने ऐसा लिखा था, हम फ्री, तो हमें तब से याद हो गया हम फ्री। मतलब अब हम फेरी, अब इसको तो कोई पढ़ने वाला हम फेरी पढ़ेगा, कोई कुछ पढ़ेगा, बट हम फ्री, हम फ्री, एटम खत्म, लाइन Hydrogen Spectrum खत्म, हम फ्री। सो लास्ट सीरीज हो गई हम फ्री। बेसिकली इतना जो मैंने तुम्हें कुछ सेकंड्स दिए ये किसी काम की नहीं है, ना तुम्हारे सिलेबस में लिखी हुई है, ना कोई तुमसे पूछने वाला है, बट पूछ ले तो क्या बात है, पूछ ले तो पूछ ले, हम फ्री, ठीक। So now coming to n is equal to one में आते हैं तो Lyman, n is equal to two में आते हैं तो बैल्मर। लाइमन की सीरीज बिलोंग करेगी यूवी को, बैल्मर की सीरीज बिलोंग करेगी विजिबल को। इसके अलावा सारी की सारी जो हैं, जो एनर्जी अपनी पास निकलने वाली हैं, वो सब के सब आईआर रेंज, इंफ्रारेड रेंज को बिलोंग करती हैं। सो ये बहुत ध्यान रखने वाली बात है। इमिशन की बात करी तो हायर से लोअर आ रहा है, एब्जॉर्प्शन की बात करता तो लोअर से हायर चला जाता। अब अगर तुमसे कोई एनर्जी का फॉर्मूला पूछे, पूछ लेने दो, उसमें क्या है, बाबा जी ने बता दिया तुमको, minus thirteen point six Z square upon N square. अगर इसमें, मेरी मैथ्स थोड़ी खराब है बट ठीक है, इतना चला लेता हूं फिजिक्स में जितनी काम आती है। अगर हाइड्रोजन की बात कर रहे हैं तो Z हो गया एटॉमिक नंबर वन, इसका मतलब है कि पहले वाले ऑर्बिट की जो एनर्जी है वो है minus thirteen point six electron volt. क्यों? क्योंकि n की वैल्यू वन रख दोगे। सेकंड वाले के लिए देखो Z तो वन है, n की वैल्यू टू रखोगे, टू का स्क्वायर फोर, तो minus thirteen point six upon four, यानी कि सेकंड वाले एनर्जी आ जाएगी माइनस का थ्री पॉइंट फोर इलेक्ट्रॉन वोल्ट। अगर मैं आपसे कहूं कि थर्ड वाले की कितनी एनर्जी होगी, तो यहां पर अपन थ्री रख देंगे, थ्री का स्क्वायर हो जाएगा nine, minus thirteen point six upon nine, माइनस का one point eight one eight five जो भी आ रहा हो, ऐसे ही कुछ आता है एट के आसपास। अपन गुट्टा मार नहीं पाते भाई, तो इसीलिए डिवाइड कर लेंगे अपन, अपन गुट्टा मारेंगे तो फंस जाते हैं, इसीलिए अपन ने लिख दिया 1.8 समथिंग कुछ आने वाला है। अब यहां पर अगर जो काम की बात है वो ये है, काम की बात ये है कि अगर मैं आपसे कहूं कि इलेक्ट्रॉन को मुझे यहां से ऊपर जंप कराना है तो मुझे कितनी एनर्जी देनी पड़ेगी, तो जो दोनों की एनर्जी लेवल का डिफरेंस है। भाई ऑफिसर की सैलरी थी आपके पास 10,000, मान लेते हैं मैनेजर की सैलरी है 90,000, तो आपको कितने का हाइक देना पड़ेगा, 80,000 रुपीस का। तो आप अगर 80,000 रुपीस का हाइक दो, ऑफिसर बन गया आपका मैनेजर, दैट्स इट. सो वैसे ये इलेक्ट्रॉन यहां से यहां तब जाएगा, मैंने कहा था इलेक्ट्रॉन इज वेरी शाना। इलेक्ट्रॉन कहता है इसकी एनर्जी है माइनस थर्टीन पॉइंट सिक्स, इसकी है माइनस थ्री पॉइंट फोर, इनके बीच का जो गैप है वो है 10.2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट का। मुझे 10.2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट दो, इससे कम दोगे नहीं जंप करूंगा, इससे ज्यादा दोगे तो भी मैं उतना ही लूंगा जितना मुझे चाहिए। मैं बीच में हवा में लटकने वालों में से नहीं हूं, इतना डेढ़ शाना होता है अपना इलेक्ट्रॉन। तो यहां पर यह क्लियर हो गया कि इलेक्ट्रॉन हायर ऑर्बिट में कब जाता है। अब ये जो अपने पास वापस आ रहा है तो इतनी एनर्जी इमिट करेगा, कितनी वेवलेंथ को इमिट करेगा, किस वेवलेंथ को इमिट करेगा, तो उसको निकालने के लिए ये आ गया अपने पास एक छोटा सा पिद्दू सा डेरिवेशन। सारी कहानी वहीं से चल रही एनर्जी से। अगर आप देखो, अगर सपोज करो हायर लेवल है अपना ई टू, ई टू से ई वन में आ रहा है, एन टू से एन वन में इलेक्ट्रॉन आ रहा है, तो डेल्टा ई क्या हो जाएगा, E two minus E one, यही एनर्जी है, यही एनर्जी डिफरेंस है, और यही एनर्जी डिफरेंस जब वापस आ रहा है तो निकलेगा। एनर्जी का फॉर्मूला क्या था तुम्हारे पास, बिल्कुल भी याद नहीं होगा तुम सबको, मुझे भी पता है, मुझे भी याद नहीं था, मोबाइल में देख के लिखा मैंने, बिल्कुल झूठ नहीं बोलता तुम लोगों से, घुट्टा मार नहीं सकता तुम्हारा बाबा। तो एक काम करना, दो मिनट लगते हैं इसको डिराइव करने में, पिछले वीडियो में मैंने तुम्हें तरीका बताया था, निकाल लेना, आराम से लिख लेना, अपने पास बहुत सारा टाइम है। अब अपन रिटर्न पेपर लिख रहे हैं, एमसीक्यू नहीं कर रहे हैं, और एमसीक्यू कर रहे होते और फिर कोई ये पूछ रहा होता तो वो गुग्गू है। चलो इसके बाद अब एनर्जी ई टू यानी एन टू लेवल पर है, तो यहां पर एन टू आ जाएगा, बाकी पूरी कहानी सेम। अगर आप ई वन की बात करो तो एन वन एनर्जी लेवल है अपना, ये जो ऑर्बिट है, तो यहां पर एन की जगह पे आ गया N one, so E two minus this और ई वन की वैल्यू में यहां एन वन रख दिया। अब जब दोनों को तुम माइनस करोगे तो गुरु इस दुनिया में दो राक्षसों से हमेशा बच के रहना, एक डेसिमल दूसरा नेगेटिव। ये न्यूमेरिकल या डेरिवेशन किसी की भी कभी भी कुछ भी कर सकते हैं, क्योंकि प्लस की जगह तुम कब माइनस कर जाते हो और कब टेन की पावर में जरा सा डेसिमल इधर का उधर होता है, पूरा न्यूमेरिकल उड़ जाता है। तो यहां पर यह माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस, माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस, हिंदी में बोले तो धन, ठीक है। सो नाउ अब यहां पर M E to the power four Z square eight epsilon naught square H square दोनों में से कॉमन।
माइनस माइनस हो गया था प्लस, एन वन वाले को पहले लिख दिया, एन टू वाले को बाद में लिख दिया, बिल्कुल ठीक है। अब एनर्जी का formula H C by lambda, de Broglie के टाइम पर बहुत करा है ना, डुअल नेचर में बहुत इसको संभाला अपन ने, तो अब याद हो गया होगा मुझे, इतना तो इतना याद हो जाता है मुझे, है ना। सो ये एच सी अपने पास डिवाइड में आ जाएगा, जैसे ही एच सी डिवाइड में आएगा तो ये पूरी चीज़ कांस्टेंट है जेड के अलावा। कौन सी चीज़? M E to the power, technology का फायदा देख रहे हो आप, मतलब अगर मैं व्हाइट board पे लिख रहा होता तो अभी इतने अच्छे से क्या समझा पाता। अब देखो कितना बढ़िया अपना हाईलाइट वाईलाइट भी हो जाती हैं चीज़ें। M E to the power four upon eight epsilon naught square H cube C, ये पूरी चीज़ है कांस्टेंट, इसको बोलते हैं रिडबर्ग्स कांस्टेंट। साइंटिस्टों को रिस्पेक्ट देते देते हमारे सामने इतने सारे कांस्टेंट आ गए कि अब हमें ही नहीं पता कि इस कांस्टेंट को क्या बोलते हैं। मतलब आर को कभी गैस कांस्टेंट भी बोल सकते हैं, आर कभी रिडबर्ग कांस्टेंट भी बन जाता है, यहां पर रिडबर्ग कांस्टेंट है, ठीक है। सो आर इसकी अप्रॉक्सीमेट वैल्यू अपन वो फिर वही वाली घुट्टे वाली सेवन डिजिट तक वाली वैल्यू याद नहीं रख पाएंगे, तो ये अपने पास अप्रॉक्सीमेटली आता है ten to the power seven metre inverse, और ये आपका फॉर्मूला है हंड्रेड एंड वन percent यहां से न्यूमेरिकल बनेगा, हंड्रेड एंड वन percent, बहुत कम बोलता है तुम्हारा बाबा ऐसा। One by lambda is equal to R Z square, one upon N one square minus one upon N two square. N one हमेशा होगा छोटा जिसमें आ रहे हो, और एन टू होगा जहां से आ रहे हो। एन वन हमें, और अगर इतना भी नहीं कर पाओ ना तो भाई वेवलेंथ है, लेंथ, लेंथ लंबाई नेगेटिव नहीं होगी, नेगेटिव नहीं होगी तो गलती से तुमने एन वन एन टू की वैल्यू इधर उधर करी तो कोई डिफरेंस नहीं आएगा। अगर पहले आंसर पॉजिटिव आ रहा था तो बाद में क्या आ जाएगा, नेगेटिव, तो समझ जाना कि तुमने एन वन एन टू में गोल कर दिया है तो उसको पॉजिटिव कर देना, कहानी खत्म, ठीक। चलो तो ये हो गया अपने पास। अब अपने पास जो हमने अभी पढ़ा उसके अकॉर्डिंग हमसे ये कहा जाएगा हर एक सीरीज के लिए, जैसे कि यहां Lyman, Balmer, Paschen, Brackett, Pfund, Humphrey, अगर इन सबके लिए आपसे कोई कहे कि मिनिमम वेवलेंथ या मैक्सिमम एनर्जी, तो देखो अगर आपका इलेक्ट्रॉन आ रहा है इंफिनिटी से और भी दूर से, इंफिनिटी से, अगर इंफिनिटी से आ रहा है तो इंफिनिटी पर एनर्जी को अपन मानते हैं जीरो, शून्य, और यहां पर अपने पास एनर्जी है minus thirteen point six electron volt. तो जब आप इंफिनिटी से यहां आओगे तो एनर्जी का गैप बहुत ज्यादा है, तो एनर्जी ज्यादा तो वेवलेंथ कम, क्योंकि इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। तो इसीलिए यहां पर जब मैं आपसे कहूं हाईएस्ट एनर्जी निकल रही है यानी कि लोएस्ट वेवलेंथ निकल रही है, उस केस में एन वन हो गया वन, एन टू हो गया infinity, one upon lambda min, जो अपन ने अभी फॉर्मूला निकाला था उसमें एन वन हो गया वन, एन टू हो गया इन्फिनिटी, मतलब लाइमन सीरीज के लिए मिनिमम वेवलेंथ हो जाएगी वन अपॉन are. अगर बैल्मर सीरीज होती तो एन वन की वैल्यू टू हो जाती बस, तो ये आ जाता फोर बाय are. अगर ये पैश्चन सीरीज, ब्रैकेट सीरीज होती, अगर ये पैश्चन सीरीज होती तो बस ये ही चीजें बदलती, एन वन बदलता, आंसर आता चला जाता। अब मैं आपसे कहूं लोएस्ट एनर्जी, लोएस्ट एनर्जी की बात करें तो लोएस्ट एनर्जी कब, जब आप जस्ट बाजू वाले से आओगे।
इस केस में एनर्जी का डिफरेंस सबसे कम है तो वेवलेंथ सबसे ज्यादा होगी। अगर ऐसा है इसका मतलब है कि N1 से N1 हो गया 1, क्योंकि लाइमन सीरीज की बात कर रहे हैं, और N2 हो गया अपने पास 2। इस केस में अगर आप यहां पर वैल्यू रखो, अब तुम में से कई लोग सोच रहे होंगे Z कहां गया, तो Z तो भैया हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर था 1। अब N1 हो गया 1, N2 हो गया तुम्हारे पास 2, क्यों? क्योंकि बाजू वाले से ही आ रहे हो, तो ये one one minus one upon four, ये हो जाएगा थ्री अपॉन फोर। गुग्गो ये 4 ऊपर, ये थ्री आर नीचे, लैम्डा मैक्स आ गया फोर अपॉन थ्री आर। ये मैक्सिमम वेवलेंथ है, लोएस्ट एनर्जी है लाइमन में। इसी तरह आप बैल्मर में निकाल सकते हो, इसी तरह पैस्चन, ब्रेकेट, ब्रेकेट, पैस्चन, फंड, इन सब में निकाल सकते हो, तो निकाल ले जाना भैया। इसी तरह एटम जो है वो हो चुका है खत्म। Keep sharing, keep liking the video, keep subscribing. जहां जहां शेयर कर सकते हो वहां वहां शेयर करो। जितना ज़्यादा शेयर करोगे उतने ज़्यादा वीडियोस तुम्हें मिलते चले जाएंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाबा जी की तरफ से जय हो।